नवलगढ़ विधायक Rajkumar Sharma ने गांधीनगर स्थित अपने सरकारी निवास में जनसुनवाई की, जहां आमजन की समस्याएं सुनकर निस्तारण के लिए अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिए। इस दौरान उन्होंने कहा कि अब किसी भी तरह की बयानबाजी का समय नहीं बचा है। हम सभी विधायकों को ज्यादा से ज्यादा जनता की समस्याओं का समाधान कर सरकार की योजनाओं को आमजन तक पहुंचाना है, जिससे कि एक बार फिर से कांग्रेस सरकार सत्ता में वापस आए। इसके साथ ही कहा कि भारत जोड़ो यात्रा के बाद तमाम कार्यकर्ताओं में जोश और उत्साह है। विधायक Rajkumar Sharma से सहयोगी दिनेश तिवारी ने खास बातचीत की।
हमारे साथ आज एक ऐसे विधायक है जो कि अधिकांशतः जनता के बीच बने रहते हैं, लेकिन सरकार में मजबूत पकड़ होने के चलते चर्चा में रहते हैं। नवलगढ़ विधायक Rajkumar Sharma. बड़ी बात यह है कि Rajkumar Sharma अपने क्षेत्र के साथ साथ अपने निवास पर भी जनसुनवाई करते हैं। आज ऐसा मौका है, सैकड़ों की तादाद में लोग जनसुनवाई में आए हैं। हम बात करते हैं Rajkumar Sharma से कि क्या कुछ खास मुद्दे आज की जनसुनवाई में हैं।
तो जनसुनवाई में वैसे तो रूटीन के मुद्दे रहते हैं, कुछ पेंशन संबंधित होते हैं, कुछ मेडिकल एंड हेल्थ संबंधित होते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे भी कहते हैं कि भाई ऑपरेशन कराने हैं, डॉक्टर्स टाइम नहीं दे रहे पा रहे हैं। और अभी तबादलों का भी चल रहा है तो कुछ तबादलों की भी अर्जी लेके आते हैं। तो व्यक्तिगत भी काम बहुत लोगों के होते हैं, तो पूरे प्रदेश भर के लोग हमेशा से इस एम सोलह जो मेरा आवास है, सरकारी आवास है, उसमें उम्मीद लेकर आते हैं। हम कोशिश करते हैं कि उनका काम करके उनको न्याय दिलाएं और उनके उम्मीदों पर खरा उतरें।
कॉलेज लाइफ से राजनीति से जुड़े हुए हैं, कुछ राजनीतिक बातें करते हैं। प्रदेश प्रभारी सुखबीर सिंह रंधावा प्रदेश के दौरे पर हैं, क्या लगता है संगठन को कितनी मजबूती मिलेगी?
देखिए, भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से आपने देखा होगा कि प्रदेश में जब से प्रवेश किया rahul gandhi जी के नेतृत्व में भारत जोड़ो यात्रा ने, तो झालावाड़ से लेके हरियाणा सीमा तक यानी अलवर जिले तक जिस कदर से छत्तीस कौम के लोगों का हुजूम उमड़ा, युवा क्या महिलाएं क्या बच्चे क्या बुजुर्ग, यानी सब लोग जिस प्रकार से आकर उन नीतियों का जो केंद्र सरकार की जनविरोधी नीतियां हैं और उन नीतियों के खिलाफ कांग्रेस पार्टी ने, rahul gandhi जी ने भारत जोड़ो यात्रा शुरू की, उनको समर्थन देने के लिए वो लोग आए। और मैं ज़्यादा समझता हूं कि Rajasthan के अंदर हमारे नवनियुक्त प्रभारी हैं रंधावा साहब, वो आए हैं, संगठन को और मजबूती देंगे क्योंकि पंजाब के वो दिग्गज नेता हैं, संगठन से जुड़े रहे हैं, तीन तीन पीढ़ियां उनकी राजनीति के अंदर रही हैं कांग्रेस पार्टी में। तो अब Rajasthan का प्रभारी उनको बनाया गया है, तो हम उम्मीद करते हैं कि Rajasthan के अंदर हमारे सरकार की अच्छी नीतियों की वजह से, अच्छे कामों की वजह से, क्योंकि ये बात तो विपक्ष भी मानता है कि पिछले चार सालों के अंदर खूब काम हुए हैं, और विकास के कार्य भी खूब हुए हैं। कोविड कोविड जो दोबारा दस्तक देने की अभी सुन रहे हैं हम लोग, तो जब पहले और दूसरे दौर के अंदर भी Rajasthan सरकार ने बहुत अच्छा कोविड प्रबंधन किया, कार्यकर्ताओं ने मिलकर, हम सब लोगों ने मिलकर, और मानव जाति पर जो संकट आया था उसके अंदर भी हम लोगों ने खूब सेवाएं की। तो मैं जहाँ तक समझता हूँ कि रंधावा साहब आने के बाद में और ज़्यादा संगठन के अंदर जागृति आएगी, संगठन और मजबूत होगा। और नेक्स्ट, क्योंकि अब एक साल बाद में फिर से हमें चुनाव में जाना है सबको, तो चुनाव में जनता हमारे कामों को, सरकार के द्वारा किए गए जनहित के अंदर जो कार्य है उनको आशीर्वाद देगी।
जनता के हर दुख दर्द में खड़े हैं, ये कहना है Rajkumar Sharma का, विधायक नवलगढ़, जिन्होंने चुनावी साल को देखते हुए खासकर अपने विधायकों को एक हिदायत भी दी है कि चुनावी साल है, जनता के दुख दर्द समझे, उनकी समस्याओं का समाधान करें, न कि एक दूसरे पर बयानबाजी। कैमरा पर्सन इकबाल के साथ Dinesh Tiwari, first India news, Jaipur.